तो हमारा प्रिंस रॉबर्ट बहुत ही दुखी होता है, जो कि एला उसे छोड़कर चली जाती है। पर इसका किंग पर कोई असर नहीं होता। किंग बस अपनी बात पर अड़ा हुआ होता है कि उसे किंगडम चलाना है और उसी वजह से वो कहता है कि अब मैं तुम लोगों की नहीं सुनूँगा, मुझे प्रिंस रॉबर्ट के लिए मैं ही खुद लड़की चुनने वाला हूँ। तो प्रिंस रॉबर्ट भी इस बात को मान लेता है और वहाँ पे जितने भी मौजूद क्वीन और उसके साथी होते हैं, सब दुखी हो जाते हैं किंग के ऐसे बिहेवियर से। तभी रॉबर्ट का साथी एला की एक सैंडल का पेयर किंग को लाके देता है। अब यहाँ से सीन शिफ्ट होता है डायरेक्ट एला पर। एला की रूम में सडन वो बात कर रहे होते हैं, एला और उसके जो माउस फ्रेंड्स होते हैं वो बात कर रहे होते हैं। तभी अचानक से विवियन वहाँ पे आ जाती है। विवियन को देख वो अपनी सैंडल छुपा देती है और सोने का नाटक करती है। विवियन वहाँ पर आती है पर सरप्राइजिंगली वो एला से कुछ नहीं कहती। बॉल में जो कुछ भी हुआ उससे वो सैड होती है और वो एला से अपनी कहानी बताना शुरू कर देती है। वो कहती है कि मुझे भी पियानो सीखने का बहुत ही शौक़ था, मैं पियानो के क्लासेस भी अटेंड करती थी, पर उसके बाद उसके हस्बैंड ने उसे छोड़ दिया और इसी वजह से वो बहुत दुखी थी क्योंकि वुमन को कोई बिज़नेस करने नहीं देता, इसलिए उसने एला को भी मना किया था बिज़नेस करने के लिए। बस यही बातें वो कहती है और एला सुनती है। वही वो उठकर जाने लगती है, तभी उसे वो सैंडल दिखाई पड़ती है। वो सैंडल दिखा दिखने के बाद सरप्राइजिंगली वो एला को डांटती नहीं, वो कहती है कि एला तुम थी बॉल में, तो एला भी बोल देती है कि हाँ मैं ही थी। तो वो इस बात को सुनकर खुश होती है कि प्रिंस रॉबर्ट एला से प्यार करता है, पर एला कहती है कि मैं मैंने ये रिलेशन ख़त्म कर दिया। यह सुनकर विवियन चौंक जाती है और उस पर गुस्सा करती है। विवियन कहती है कि अगर तुम्हारा रिश्ता प्रिंस रॉबर्ट के साथ होगा तो हमारा बहुत ही ज़्यादा नाम होगा और हमारी फैमिली की इज्जत बढ़ेगी। विवियन उसको फोर्स करती है, पर एला कहती है कि मैं मैंने प्यार और करियर में करियर चुना है और वो सो जाती है। अब क्वीन किंग से गुस्सा होती है और वो उससे बात नहीं कर रही होती है। किंग फिर भी क्वीन के पास जाता है और कहता है कि मैं उस दिन के बिहेवियर के लिए बहुत ही नाराज़ हूँ। और क्वीन उससे कहती है कि ये हमारा रिलेशन है जिसकी वजह से रॉबर्ट प्यार पे यकीन नहीं कर पाता। पिता होने के नाते तुम रॉबर्ट को उसका सच्चा प्यार दिलाने में कामयाब होगे, ऐसा मुझे लगा था, पर अब ये भी बात नहीं है क्योंकि तुम किंग बनने के बाद बहुत बदल चुके हो। किंग इस बातों को ध्यान में रखते हुए तुरंत ही किंगडम में जाता है और कहता है कि रॉबर्ट से ये मिसिंग सैंडल उसी लड़की की है जिससे तुम सच्चा प्यार करते हो, तुम उसे ढूंढो, मैं तुम्हारी मदद करूँगा।
और गुड लक कह के रॉबर्ट को वो सैंडल दे देते हैं। रॉबर्ट तुरंत अपना घोड़ा निकाल के किंगडम में चला जाता है एला को ढूँढने। यहाँ एला थॉमस के साथ शादी बनाने के लिए जा रही होती है। ज़बरदस्ती विवियन उसे गाड़ी में बिठा के ले जा रही होती है। एक्चुअली एला का प्लान कुछ और ही होता है, वो अपने साथ उसके डिज़ाइंस भी लेकर तैयार ही रहती है। चलती गाड़ी में उसके थ्री माउस उसकी मदद करते हैं और वो थॉमस के और वो गाड़ी चलाने वाले के ऊपर अटैक कर देते हैं। उससे डिस्ट्रैक्ट होकर विवियन और थॉमस घबरा जाते हैं। उसी का फ़ायदा लेकर एला वहाँ से कूद जाती है और भागने लगती है मार्केट की तरफ़, क्योंकि उसको उसके डिज़ाइंस मार्केट में दिखाने होते हैं, जो कि किंगडम की ही एक औरत होती है, उसे वो दिखाने वाली होती है। मार्केट की तरफ़ भाग रही होती है और रॉबर्ट जंगल की तरफ़ भाग रहा होता है। दोनों एक साथ में मिल जाते हैं और दोनों ही एक दूसरे को देखकर बहुत खुश होते हैं। और रॉबर्ट एला से कहता है कि मैं समझ गया हूँ कि प्यार से बड़ी कोई चीज़ नहीं होती, ना ही करियर, ना ही और कुछ। एला भी कहती है सच में, वो भी कहती है कि मुझे भी अपना करियर और प्यार दोनों साथ में ही लेकर चलना है। और वहाँ पे इन दोनों का किस हो जाता है। यहाँ रूठी हुई क्वीन को किंग मनाने पहुँचता है। वो उसके खिड़की के नीचे से ज़ोर ज़ोर से आवाज़ दे रहा होता है। क्वीन भी रूठी हुई होती है। पहले तो वो बहुत भाव खाती है, पर उसके बाद वो मना, मान जाए अब किंग जैसा नहीं, पहले जैसा बन जाता है।
किंग।
यहाँ पे एक डिज़ाइनर एला के डिज़ाइंस अप्रूव करने में लगी हुई होती है और वो उसको अच्छी साइन दे देती है और उसके डिज़ाइंस अप्रूव कर देती है। दोनों भी खुश हो जाते हैं। एला और रॉबर्ट उसके बाद किंगडम में आते हैं और वो कहते हैं कि हम कुछ दिनों के लिए बाहर जाना चाहते हैं। तो वो अपने क्वीन और किंग से परमिशन मांगते हैं। तब तक के लिए वो कैसल का होल्ड ग्रैंड के पास देना चाहते हैं। उस बात पर वो दोनों मान जाते हैं। ग्रैंड को कैसल का होल्ड मिल गया, इस बात पर ग्रैंड विश्वास नहीं कर पाती। वो बहुत ही ज़्यादा खुश हो जाती है। जैसा कि किंगडम के लोगों को न्यू क्वीन देखनी होती है तो प्रिंस रॉबर्ट और क्वीन एला वहाँ पे खड़े हो जाते हैं सबके सामने और ग्रैंड वहाँ पे ओथ लेती है जो कैसल का होल्ड संभालेंगी। तो इस प्रकार सबकी ख्वाहिशें पूरी हो जाती है एंडिंग ऑफ़ द मूवी में और इस प्रकार हैप्पी एंडिंग होती है। सब खुश हो जाते हैं और एक बड़ी सी सेरेमनी होती है, उसमें सब नाचने गाने लग जाते हैं। तो आप लोगों को ये एक्सप्लेनेशन कैसा लगा मुझे ज़रूर बताएँ और वीडियो को अगर अच्छा लगा तो लाइक ज़रूर करना और चैनल को सब्सक्राइब किए बिना मत जाना। तो मिलते हैं अगले वीडियो एक्सप्लेनेशन में।